हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहें हमारे साथ, सब्सक्राइब करें दिलक आप मिला है, देवी, इसका कारण आप भी भली भाती जानती है, परंतु आप में मम्ता की भावना प्रबल है, और आप इस समय एक मा की भाती मेरे पास आई है, हे प्रभू, हे सर्वान्तर यामी, प्रणाम प्रभू, आप ही ने तो कहा है, कि यदि कोई परश्चताप से पुनीत होकर, सब को छोड़कर भाक्ती भाव से आपकी शरन में आता है, तो आप उस शरनागत का उधार करते हैं, उसे मौक्ष दिलाते हैं, स्तम्भा सुर्भी वैसे ही पुनीत होकर, भाक्ती भाव से आपकी शरन में आया था, परंतु उसे भाक्ती का क्या फल मिला, उसे तो अंतरिक्ष में स्तंभित कर दिया गया है, प्रभू, जिसके मन में प्रभू के चर्णों पर अपने आपको समर्पित करने की भावना का उधाय हुआ है, ऐसे भाक्त को इतना भयंकर दंड, प्रभू, अंधका सुर की तरह, स्तंभा सुर भी, जन मज्यात आसुरी प्रवृत्यों के कारण फटक गया था, अब वो भग्ती के मार पर पहला पग रखने जा रहा था, वो वर्दान का अधिकारी था, परंतु उसे इतना भयंकर संताप मिला है, देवी, इसका कारण आप भी भली भाती जानती है, परंतु आप में मम्ता की भावना प्रबल है, और आप इस समय एक मा की भाती मेरे पास आई है, अपने भक्त का अधिकार चाहती है, परंतु मम्ता के आवेश में आप भूल रही हैं, कि विधी का विधान मनुष्य को उसके कर्मों का दंड भी अवश्य देता है, शुक्राचारी ने इस तंभा सुर को जो श्राप दिया है, वो उसके कुकर्मों का ही परिणाम है देवी गंगे, परंतु भगवन, मुझे अपने भक्तों को अक्षमा करने में ही आनन्द आता है, मैं एक भाग की ये दोर्दशा कैसे देख पाऊंगी, मेरा मन विचलित हो रहा है, देवी, आप तो वादसल्य की मूर्ती हैं, ममता की नदी हैं, इसलिए स्तंभा सुर के लिए आपका द्रवी थोना स्वाभाविक है, देवी, शुक्राचार ने स्तंभा सुर को अंतरिक्ष में स्तंभीत तो किया है, परन्तु आप यूँ समझ लीजिए, कि स्तंभा सुर अंतरिक्ष में मुक्ती के द्वार पर मुक्ती की प्रतीक्षा कर रहा है, देवी, शुक्राचार महा ज्यानी है, महा बुद्धिमान है, वो आपको पाताल लोक ले जाना चाहते हैं, और आपको पाताल लोक ले जाने के लिए ही उन्होंने आपके भक्त स्तंभा सुर को साधन बनाया है, मुझे पाताल लोक ले जाने के लिए मेरे भक्त को साधन बनाया है, हाँ देवी, शुक्राचारे जानते हैं, कि आप जैसी माता अपने पुत्र को पीड़ा और यातना से मुक्त कराने, पाताल लोक तक अवश्य जाएंगी, परन्तु प्रभु, पाताल लोक में मेरा जाना अब से कई युगों के पश्चात सिन्श्चित है, प्रभु, आप तो सभी का भूत, भविश्य और वर्तमान है, समय आप ही का अंश अफथार है, यदि आप चाहे तो पातालोक में मेरा अवतरन इसी समय हो सकता है देवी परन्तु भविष परतमान में कैसे बदला जा सकता है समय से पहले आपका पातालोक में अवतरन कैसे हो सकता है इसके लिए आपको प्रहलात के पौत्र राजा बली के समय तक प्रतीक्षा करनी होगी आप निराश नहों देवी स्तंभासुर स्तंभी तवस्था में तब करके अपनी आत्म शुद्धी कर लेगा और तब तक प्रहलात के माध्यम से असुर कुल में भक्ति का दिव प्रकाश फैल चुका होगा परंतो शुक्र चारिय तो भक्ति के इस प्रकाश को फैलने से पहले ही नश्ट कर देना चाहते हैं चिन्ता न करो देवी आपका आशिर्वाद सुदर्शन चक्र बनकर मेरे परंभक की रक्षा करेगा चिन्ता प्रकाश कर दो कर दो